Hello दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel the modern agriculture पे। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं bayer Planofix PGR यानी कि plant growth regulator tonic के बारे में। तो चलिए इस video में हम डिटेल से जानेंगे कि इसका डोज क्या है, सही समय क्या है फसल पे स्प्रे करने का, इनके फ़ायदे क्या क्या हैं, कीमत और मात्रा, सब कुछ एक ही video में। तो चलिए किसान भाइयों, video को स्टार्ट करते हैं। जो किसान भाई चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें खेती संबंधित लेटेस्ट जानकारियां पाने के लिए। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे bayer Planofix में केमिकल कंपोजिशन की। तो यदि इसमें केमिकल कंटेंट की बात करें तो इसमें अल्फा नेप्थलीन एसेटिक एसिड चार दशमलव पाँच प्रतिशत एसल फॉर्म में आता है, जो कि प्लांट के हार्मोन ग्रोथ को तेज कर देता है। यदि हम जानें डिटेल से कि PGR tonic का महत्व हमारे फसलों पे क्या है, तो यह फल फूल के झड़ने को कम करता है, वनस्पति विकास को बढ़ावा देता है, फलों के रंग, चमक और आकार को बनाए रखता है, उत्पादन क्षमता की वृद्धि करता है, पौधों में हरित लवक की वृद्धि करता है, बदलते मौसम के अनुसार पौधों की गुणवत्ता को बनाए रखता है, फल फूल के वृद्धि के साथ साथ उत्पादन क्षमता में असीमित बढ़ावा देता है। तो किसान भाइयों, ये तो हो गई PGR tonic का महत्व के बारे में और केमिकल कंपोजिशन। वहीं यदि हम बात करें सबसे महत्वपूर्ण बिंदु की कि इसका प्रयोग हमें फसल पे किस स्टेज में करनी चाहिए जिससे हमें अधिक से अधिक लाभ मिल सके। तो किसान भाइयों, जब फूल आने की स्टेज होती है फसल में, आने लगभग बुआई से 30 से 40 दिनों के बीच इसका स्प्रे कर देना होता है और इसका स्प्रे आप फूल आने के बाद भी कर सकते हैं। लेकिन कुछ लतादार पौधे होते हैं जैसे खीरा, ककड़ी, तरबूज, इन पे फूल काफ़ी पहले से आने लगते हैं, तो अपनी फसल की अवस्था के अनुसार आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। वहीं यदि हम बात करें रिकमेंडेड डोज की, तो प्रति 15 लीटर पानी में 3 से 4 एम एल आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। वहीं प्रति एकड़ की दर से लगभग 150 लीटर पानी में 30 से 40 एम एल इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो चलिए किसान भाइयों, बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। आज इसकी प्राइस की बात करें तो मार्केट में लगभग 100 एम एल का पैक 100 से 150 रुपये के बीच मिल जाता है और 1 लीटर का पैक लगभग हज़ार रुपये से 1200 रुपये के आसपास पड़ता है। यदि इसकी पैकिंग साइज़ की बात करें तो आपको 100 एम एल, ढाई सौ एम एल से लेकर के 1 लीटर का पैक मार्केट में आसानी से मिल जाता है। वहीं यदि हम बात करें कुछ सावधानियों की, तो इसका छिड़काव अधिक मात्रा में नहीं करना है। पहला छिड़काव फूल आने की अवस्था में और दूसरा फल आने की अवस्था में करें। अधिक तापमान में इसका छिड़काव बिल्कुल नहीं करना है। तो किसान भाइयों, इस video में हमने आपको bayer Planofix PGR tonic के महत्वपूर्ण पॉइंट को बताया है। यदि आप इस प्रकार Planofix का प्रयोग करते हैं तो निश्चित ही आपको बेहतर लाभ देखने को मिलता है। तो चलिए किसान भाइयों, मिलते हैं आपसे अगले video में। इस video में बस इतना ही। धन्यवाद।